new city paradise को लॉन्च हुए तकरीबन 120 दिनों का वक्त गुजर चुका है। इन 120 दिनों में मेंबर्स की तरफ से जो मुझे रेगुलर सवाल सुनने को मिलते हैं वो नंबर वन इसके balloting कब होगी, नंबर टू कि new city paradise में Possession का आगाज़ कब से होगा, एंड नंबर थ्री मुझे कमेंट्स में एक चीज़ सवाल सुनने को मिलता है वो ये कि साइट पे बहुत ज़्यादा High Transmission Lines का गुजर है तो इसका इम्पैक्ट पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा रेजिडेंट्स के ऊपर जो new city paradise में आने वाले दिनों में रिहाइश इख्तियार करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Possession की कि Possession new city paradise में मेंबर्स को कब ऑफर होगा। new city paradise का एनओसी फाटा से अप्रूव्ड है और फाटा के बायलॉज के मुताबिक जब भी आप फाटा से पंजाब हाउसिंग अथॉरिटी से एनओसी लेते हैं तो उसके मुताबिक आपको साइट पे एक मखसूस तादाद में villas की कंस्ट्रक्शन करनी होती है जो बाद में लो कॉस्ट में मेंबर्स को सेल किए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि new city paradise पे एज़ पर the NOC तकरीबन 1800 से 2000 villas साइट पे कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे। मेरा ख्याल है कि अगले दो से तीन माह में उन पे कंस्ट्रक्शन का आगाज़ हो जाएगा और अगले छः से आठ माह में ये Possession साल के अंदर अंदर आपको साइट पे थोड़ी बहुत एक्टिविटी Possession के पॉइंट ऑफ व्यू से नजर आनी शुरू हो जाएगी। Number one. Number two, Possession को कमर्शियल से रिलेट करें तो 300 फुट का जो मेन एंट्रेंस रोड है उसके राइट और लेफ्ट साइड पे कुछ कमर्शियल प्रॉपर्टीज होंगी जो सात मरला की होंगी। सात मरला के प्लॉट आमतौर पर सेल्स पार्टनर के लिए प्रेफरेबल होते हैं कि वो साइट पर अपनी बिल्डिंग बनाएं, अपने ऑफिस बनाएं और ऑफिस को ऑपरेशनलाइज करें ताकि साइट पर जो भी मेंबर विजिट करने आए तो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा एंटरटेन किया जा सके। तो Possession में ये वाला पॉइंट भी शामिल होता है। अगेन बैक टू कि balloting कब होगी, यानी जनरल मेंबर्स के लिए जैसे अभी सोसाइटी के अंदर हज़ारों की तादाद में मेंबर्स ने प्लॉट खरीदने हैं, कुछ ने खरीद लिए हैं और बाकी मेजोरिटी ने भी खरीदने हैं, तो उन मेंबर्स के लिए balloting यानी एलोकेशन ऑफ प्लॉट नंबर्स और उसके बाद उनका Possession उनको कब ऑफर होगा। पहली जो मैंने पॉइंट एक्सप्लेन किया फाटा वाला और मेंबर ये डीलर्स वाला, साइट ऑफिस पे सेल्स ऑफिस वाला, अब ये जो ऑफिस हैं इनका डायरेक्टली मेंबर से कोई लिंक नहीं है, यानी कि अगर फाटा वाले अगर villas देखें तो मेंबर्स को सेल होंगे बट वो एक सेपरेट क्वांटिटी होगी और सेपरेट एंटिटी होगी जिनको सेल होंगे, आम मेंबर्स के लिए भी वो ऑफर नहीं किए गए। अच्छा, मेंबर्स को Possession कब मिलेगा, balloting कब होगी, तो सोसाइटी की तरफ से एक्सपेक्टेड ये है कि आने वाले दिनों में तकरीबन तीन माह के अंदर अंदर सोसाइटी साइट पे कुछ डेवलप और पोजेशनेबल प्लॉट जो हैं वो नेट कैश पे ऑफर करेगी उन मेंबर्स के लिए जो प्लॉट खरीद के अपने प्लॉट पे फॉरेन कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करना चाहते हैं उन मेंबर्स के लिए। अदरवाइज बाय फोर्थ क्वार्टर 2023 यानी कि आप कह लें कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इन तीन महीनों में से किसी महीने में भी सोसाइटी की तरफ से ऑफिशियली balloting का ऐलान किया जाएगा और 2023 में ही सोसाइटी अपनी साइट पे मेंबर्स को एलोकेशन प्रोवाइड करना शुरू कर देगी। यानी कि इस साल के एंड तक तीन चीज़ें होंगी। नंबर वन, फाटा की साइड से बनने वाले villas या फाटा की जो रिक्वायरमेंट पूरी करने वाले villas हैं जो साइट पे खुद बनाए जाएंगे new city paradise की तरफ से। नंबर टू, साइट पे जो सेल्स पार्टनर की तरफ से जो सेवन, सेवन मरला के जो प्लाजाज होंगे उनकी कंस्ट्रक्शन। एंड नंबर थ्री, जो पोजेशनेबल प्लॉट सोसाइटी डायरेक्ट सेल करेगी कैश पे, वो प्लॉट्स इस साल आपको हर हाल में नजर आएंगे। बाकी मेंबर्स को इस साल के एंड तक प्रॉपरली एलोकेशन हो जाएगी और अगले साल से उनके Possession का आगाज भी हो जाएगा। सेकंड पॉइंट मैंने इस वीडियो में स्टार्ट में बात की थी कि जो मेंबर सवाल करते हैं कि साइट पे आपको बहुत ज़्यादा High Transmission Lines नज़र आती हैं, यानी कि आपको अगर साइट पे विजिट करते हैं, गेट वन देखें, गेट टू देखें, तो बहुत ज़्यादा High Transmission Lines हैं। High Transmission Lines आपको रावलपिंडी islamabad की हर एक सोसाइटी में विजिबली नज़र आती हैं। आप फैसल हिल्स देख लें, फैसल टाउन देख लें, बी सेवनटीन देख लें, डी एच ए टू देख लें, डी एच ए फाइव देख लें, तमाम सोसाइटीज़ में गुलबर्ग ग्रीन्स देख लें, आपको हाई ट्रांस बहरिया टाउन देख लें, उनमें High Transmission Line गुजरती हुई नज़र आती हैं। As per the bylaws, as per the rules and regulation of the respective authorities जिन्होंने आपको एनओसी दिया होता है, आपको High Transmission Line के नीचे प्रॉपरली एक पार्क देना होता है, यानी आप ड्यूअल साइड पर रोड दे सकते हैं और सेंटर में हॉर्टिकल्चर के लिए या पार्क के लिए जगह रख सकते हैं, लेकिन उसके नीचे ना कंस्ट्रक्शन हो सकती है कमर्शियल की, ना कंस्ट्रक्शन हो सकती है रेजिडेंशियल की। तो जितनी ज़्यादा High Transmission Lines होंगी उतने ही ज़्यादा linear parks मिलेंगे, उतना ही ज़्यादा आपको ग्रीनरी मिलेगी और उतनी अच्छी लैंडस्केप आपको देखने को मिलेगी। High Transmission की लाइन की जो हाइट होती है वो ग्राउंड से तकरीबन 200 फुट ऊपर होती है, तो किसी मेंबर की उसकी रेगुलर रूटीन लाइफ में उसका कोई इंपैक्ट नहीं होगा। तो ये थी एक जनरल मेंबर से क्यूरीज, तो मैंने सोचा इस वीडियो में आंसर कर दूं क्योंकि मेंबर्स इस पर बहुत ज़्यादा सवाल करते हैं और new city paradise एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो बहुत एक शानदार प्रोजेक्ट बनता है। आपके पास लैंड है, आपके पास एनओसी है, आपके पास डेवलपर की हिस्ट्री है, एंड नंबर फोर आपकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा रीजनेबल हैं, that too including the development charges. और अभी फोर्थ ऑफ मार्च 2023 से सोसाइटी की तरफ से प्राइस रिवाइज होने जा रही हैं और नए पेमेंट प्लान में तकरीबन 20% इंक्रीज़ के साथ आपको प्राइसेस ऑफर की जाएंगी। ओल्ड रेट्स पे बुकिंग के लिए दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।